दिवाली के मिठाई हो, यीद के शीर हो, गुरुद्वारे का प्रिसाथ हो या फिर क्रिस्मस का के, हर चीज में मीठा तो होता ही है और मैं तो बलकी ये कहूँगी, कि हमारी डेली लाइफ में भी रोज रोज अकर लंच या फिर डिनर में कुछ मीठा ना हो, तो खाना अधूरा से रहता है तो क्यों ना कुछ डिफरेंट टाइप के डिजर्ट्स ट्राइ किये जाएं? हलो फ्रेंट्स मैं हूँ मर्यम और आप देख रहे हैं देशी शेप जहां मैं आपको बहुत ही यमी डेजर्ट सिखाने वाली हूँ और आज जिस डेजर्ट को हम सीखेंगे उसका नाम है क्रिस्पी बटर वान्टॉन्स तो जल्दी से इसके इंग्रीडिन्स नोट कर दीजे वान्टॉन रेपर्स तलने के लिए तेल, एक बड़ा चमच मक्षन, एक चौथाई कप शकर, एक चौथाई कप शहद, दो बड़े चमच तिल सिखे हुए, दो बड़े चमच आइसिंग शुगर सबसे पहले हम बॉन्टॉन रेपर्स में आठ से दस लंबे कट्स लगा लेंगे किनारों को नहीं काटेंगे और इसके बाद हम इसके उपर और नीचे के किनारों पर पानी लगा कर इसे गीला कर लेंगे और फिर इन्हें एक साथ जोड़कर हम चॉकलेट रेपर्स की तरह मोड़ेंगे और चिपका देंगे अब हम एक पैन में तेल गरम करेंगे और फिर इन्ह रेपर्स को सुनहेरा और कुरकुरा होने तक दलेंगे और जब यह सुनहेरे हो जाएंगे तब हम इन्हें टेश्यू पेपर पर निकाल देंगे अब हम एक पैन में मख्षन डालेंगे और फिर इसमें दो बड़े चमच पानी और शकर में लाकर हम इसे चलाएंगे शकर गल के हलकी भूरी रंकी ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे इसके बाद हम आँच कम कर देंगे और फिर इसमें शेहर डालेंगे उसके बाद इस सॉस को हम रैपर्स पर डालेंगे इसके बाद हम इसे तिल जो किसी के हुए हैं और आइसिंग शुगर से सजा देंगे तो देशी शेफ की ये स्पेशल डेजर्ट यानि की क्रिस्पी बटर वन टॉंस एक दम तयार हैं सर्फ करने के लिए अब आप भी इसे जल्दी से ट्राइ कीजे अगली बार फिर मिलेंगे किसी और नई रेसिपी या फिर डेजर्ट के साथ तब तक के लिए आप मुझे दीजे अजाज़त टेक क्यार एंड कुट बाई